Four three two one. माननीय सभापति जी, राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद के प्रस्ताव पर आपने मुझे बोलने का अवसर दिया, जिसके लिए मैं आपका आभारी हूँ। श्रीमन, मैं चूँकि किसान परिवार से आता हूँ और किसानों का प्रतिनिधित्व करता हूँ, इसलिए मैं अपनी बात मुख्य रूप से किसानों और खेतिहर मजदूरों के बारे में रखना चाहता हूँ। महामहिम राष्ट्रपति जी के अभिभाषण में किसानों की भलाई के लिए किए जाने वाले कार्यों का उल्लेख किया है और कई तरह के वायदे किए हैं जो इस सरकार को पूरे करने हैं, लेकिन वे वायदे हमेशा की तरह खोखले साबित न हों, इस पर तमाम विरोधी दलों के सदस्यों को शंका है। इसलिए मैं चाहता हूँ कि सरकार सदन के द्वारा इस देश के किसानों को पूरी तरह से आश्वस्त करे कि उनके हित में जो भी वायदे किए गए हैं उनको पूरा किया जाएगा और समय के अंदर तमाम कार्य किए जाएँगे जिनका उल्लेख राष्ट्रपति जी के अभिभाषण में किया गया है। सभापति महोदय, मुझे खुशी है कि आज पूरे देश में किसानों, खेतिहर मजदूरों और कृषि की जो दुर्दशा है उसके ऊपर इस सदन में पिछले सत्र में चर्चा हुई थी और इस सत्र में भी इस विषय पर चर्चा करने के लिए छह घंटे का समय निर्धारित किया गया है। आज यहाँ कहा गया कि जब एक लंबी चर्चा पिछले सत्र में हुई और बहुत सारे प्रश्नों के जरिए माननीय सदस्यों ने अनेक प्रश्न मंत्री जी से किए, तो फिर इस सत्र में बहस की आवश्यकता क्यों पड़ी? माननीय मंत्री जी ने पिछली बार इस बहस का उत्तर देते हुए कहा था कि भारत में जितनी भी आत्महत्याएँ होती हैं उनमें 16 प्रतिशत किसानों की होती हैं जो अपनी मजबूरियों के कारण आत्महत्या करते हैं, किन्हीं खास परिस्थितियों में करते हैं। पिछले दस साल में करीब एक लाख किसानों ने अपनी समस्याओं से परेशान होकर आत्महत्या का रास्ता चुना है। यह भारत जैसे देश के लिए गंभीर चुनौती है और इसका मुकाबला करने के लिए हमारे कृषि मंत्री जी ने प्रयास किए। हमारे प्रधानमंत्री जी भी विदर्भ के दौरे पर गए थे, जहाँ सबसे अधिक किसानों ने आत्महत्याएँ की हैं। 30 जून और 1 जुलाई की यात्रा के बाद प्रधानमंत्री जी ने अपनी तरफ से कुछ सहायता महाराष्ट्र के छह जिलों के किसानों के लिए दी।
श्रीमन, मुझे खुशी है कि विदर्भ के उन छह जिलों की तरफ प्रधानमंत्री जी और कृषि मंत्री जी का ध्यान गया, जिनके बारे में ऐसा कहा जाता है कि वहाँ पर सबसे ज्यादा आत्महत्याएँ हुई हैं और 700 करोड़ रुपए सब्सिडी या राज्य सहायता के तौर पर किसानों के ऊपर जो कर्ज है, उसके ब्याज के भुगतान के लिए भारत सरकार की ओर से एक विशेष पैकेज के रूप में दिए गए। वहाँ पर बांधों का निर्माण हो, सिंचाई का इंतजाम हो, इसके लिए 800 करोड़ रुपए का इंतजाम भारत सरकार ने किया। लेकिन खबरों के अनुसार जिस समय प्रधानमंत्री वहाँ से किसानों को यह पैकेज देकर आए, पैकेज देने के तुरंत बाद उसी दिन वहाँ दो किसानों ने आत्महत्या की। वहाँ हर रोज दो किसान आत्महत्या करते हैं। भारत सरकार ने अपनी ओर से जो कार्यकारी दल बनाया, उसमें हिंदुस्तान के कुल 31 जिले हैं, जिनमें से अधिकांश 17 जिले मध्य प्रदेश के हैं, लेकिन मध्य प्रदेश को दी जाने वाली सहायता महाराष्ट्र को दी गई सहायता से आधी है। सभापति जी, इसका मतलब यह नहीं है कि हिंदुस्तान के अन्य 600 जिलों के जो भी किसान हैं वे खुशहाली में हैं, उनको किसी पैकेज या सहायता की आवश्यकता नहीं है। मैं मंत्री जी से पूछना चाहता हूँ कि क्या भारत सरकार यह चाहती है कि उत्तरी बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश के पूर्वी इलाकों में फैले सभी क्षेत्र जहाँ के किसान तमाम विषम परिस्थितियों के बाद भी आत्महत्या नहीं करते हैं, उन्हें कोई सहायता न दी जाए। जहाँ के किसान आत्महत्या करते हैं, उनको पैकेज देकर क्या भारत सरकार यह संदेश देना चाहती है कि यदि आपको हमारे पैकेज की आवश्यकता है तो आत्महत्या के रास्ते पर चलो, तब हम तुम्हारी समस्याओं के निराकरण के लिए पैकेज देंगे। यदि भारत सरकार इस तरह का संदेश देना चाहती है तो मैं समझता हूँ कि यह गलत है और ऐसा नहीं होना चाहिए। महोदय, हिंदुस्तान के सभी किसानों की समस्याएँ करीब करीब एक जैसी हैं और इसीलिए आप देखेंगे कि धीरे धीरे हमारे देश की योजनाओं में, हमारे देश की आर्थिक तरक्की में खेती का योगदान निरंतर घट रहा है। हमारे देश की जो प्रथम पंचवर्षीय योजना बनी, उसमें खेती का योगदान छप्पन प्रतिशत था।